जिस किसान के पास खेत है उसके पास पानी नहीं जिसके पास खेत और पानी है उसके पास बिजली नहीं बीच के लिए किसान उनको लंबे क्यू में कड़ा होना पड़ता है और कीटनाशक के लिए पैसे उदार लेने पड़ते हो और इस सब के अलावा प्राकृतिक विपत्ती भी होते हैं इतने कटिनाईयों के बावजुद भी किसानों को अपने उपश पर लाब मिलना मुश्किल है ये इस बार भी मेरे फसल के साथ क्या हो गया? इस बार भी अच्छी फसल शायद नहीं मिलेगी इस बार भी खेती के लिए बहुत उदार ले चुका हूँ इस फसल से तो कमाई भी बहुत कम होने वाली है बिश्णू के खेत में तो इस बार बिमारिया नहीं आये है मुझे शायद उससे पूछ लेना चाहिए कि वो अपने फसल को कैसे बचाया? अंदेरे में तारों के जैसे इन सवालों के जवाब भी समय के साथ मिल जाते हैं निल्नूर जिल्ले के मुझे नूर गाउ का विश्णू अर्दन ऐसा ही एक सितारा है वे अपने गाउ के सबी किसानों के लिए आदर्ष है अच्छे विद्यारती होने पर भी विश्णू अपने अन्नी दोस्तों की तरह नौक्री के खोज में शहर नहीं गया वो अपने पिताजी की तरह अपने ही गाउ में सुस्तिर खेती करता है विश्णू अरे शीवा तुम्हें यहां आना कैसा हुआ क्या बताऊं विश्णू मेरे फसल में कुछ बिमारियों के लक्षन दिखाई दे रहे हैं समझ नहीं आ रहा क्या करूं हर तरह के कीट नाशक इस्तिमाल करके देख चुका हूँ कोई लाभ नहीं हो रहा तो यह आपके परेशानी का कारण है ठीक है शीवा चिंदा की कोई बात नहीं मैं आपको ऐसी जानकरी दूँगा जिसे फाइदा भी होगा और खर्ज भी कम होगा अगर हम ग्रिश्मकालिन जुदाई करेंगे तो हानिकारक कीट के अंडे और लार्वे मिट्टी से बाहर आ जाएंगे और धूप में नश्ट हो जाएंगे जुदाई के बाद खेत में पड़े हुए बेकार पत्ते और पौधे इकठा करके जला देते हैं कई कीडे और अन्य प्राणिया आग से आकरशित होके इसमें जल जाएंगी इस तरह कीट के अबादी में कम ही आएगी हमें उपजाओ के लिए 30 किलो बीच को साफ करना है और उसमें से बेकार के बीच को अलग करना है साफ बीजों को बीजा मुर्द से शुद करना है इससे बीच को हर तरह के बीमारियों से बचाया जा सकता है बीज शुद करने के बाद उसे सुखाना जरूरी है इसके बाद धान के लिए नर्शरी इस तरह से तयार करना है रुपाई से पहले पत्तों के उपरी भाग को काटने से खीडों के अंडे और लाडवे निकल जाते हैं पौधे भी अच्छे संख्या में बढ़ जाएंगे हर दो मीटर की दूरी पे एक फुट गहरा गली खेत में उत्तर प्रश्चिम दिशा में बराना चाहिए इन गलियों के वज़ा से सभी पौधों को अच्छी तरह से हवा मिलेगी मच्छर भी कम आएंगे हम अजोला भी उप्योग कर सकते हैं इसे अजोला कहते हैं ये पानी में उगने वाली एक फौर्न है अजोला धान के पौधे को नाइट्रोजन देता है ये खरपतवार और मच्छर को कम करता है विश्णू ये क्या कर रहे हो? शीवा इन सब को पक्षी बशेरा कहते हैं हम तीन लकडी लेके इने इस तरह बाढ़ेंगे और ऐसे साथ या आठ को एक एकड में खड़ा करेंगे इन पे पक्षिया बैठेंगे और फसल पे दिखने वाले कीड़ों को खा जाएंगे और इसे कितने दिनों तक रखना चाहिए? प्रत्यारोपन के 15 दिन के बाद इन पक्षी बशेरों को खेत में लगाना चाहिए जैसे बताया था पक्षी वहां रुप के कीड़े खा जाएंगे इस तरह फसल में कीड़े कुछ हब तक कम हो जाएंगे ध्यान देना फसल आने से पहले इन पक्षी बशेरों को खेत से निकाल देना चाहिए नहीं तो ये पक्षी उपज भिखा जाएंगे अब ये क्या है? शिवा इन्हें पीली प्लेट्स कहते हैं और इन्हें पीली प्लेट्स को इस तरह लगाया जाता है इन्हें लाठी पे बानने के बाद इन पे गोंद लगाया जाता है और इससे क्या होगा? इन प्लेट्स को धान के खेत में लगाने से कीड़े आकरशित होंगे और इन पे चिपक के मर जाएंगे इसे मच्छर भी कम हो सकता है हर दो दिन में प्लेव साफ करके उन पे फिर से गोन लगाना जरूरी है विश्णू, ये डंडे किसलिए है? ये डंडे लिंगाकर्शक जाल के लिए इस्तेमाल किये जाएंगे लिंगाकर्शक जाल वो क्या होते है? शिवा ये देखो, इसे लिंगाकर्शक जाल कहते है ये इस प्लास्टिक की प्लेट पे ये लिवर इस तरह लगाया जाता है इसके बार ये नीचे जो नेट है, जो जाल है, इसे भी इस तरह लगाते है ये लोग लिंगा आकर्शक जाल तयार हो गया है जिसे हम उस डंडे पे लगाएंगे ये देखो शीवा इसे इस तरह लकडी पे बांगते हैं इस लियोर से मादा कीडा की खुश्बू नर कीडा को आकर्शित करता है जो यहां आने से इस जाल में फसके मर जाते हैं इसे खेत में इस तरह लगाने से कीडों की मातरा कम हो सकती है शीवा खेत में रात को आने वाले कीडों का निवारन करने के लिए दीप जाल का इस्तमाल किया जा सकता है पहले दो लपड़ियों को लेकर उन्हें इस तरह बांद लेना इस विधी में लपड़ी को खेत में इस तरह गाड़ा जाता है और उस पे एक बिजली का बल टांगा जाता है नीचे एक बर्तन रखके उस पे पानी भरना जरूरी है इस पानी में थोड़ा किरोसिन डाल देना चाहिए रात को इस बल्ग की रोशनी से कीड़े आकरशित होते हैं और इस किरोसिन में गिरके मर जाते हैं अब तक तो कि इतना आश्कों पे बहुत पैसे खर्च कर चुका हूँ उमीद है कि इन प्रथाओं से फसल बहतर होगी इनके बारे मैं मुझे बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद विश्णू झाल